पूरे राज़े में डेंगू ने कोहराम मचा रखा है फिर चाहे वो राजधानी देहरादून हो या फिर पहाड के जिले हो पूरे प्रदेश में डेंगू के ग्यारा सो से जादा केसिज आ चुके हैं जबके 15 लोगों के मौत भी हो चुकी है एक रेपोर्ट आपको दिखाते हैं पूरे प्रदेश कंदर बहुत गंबीर इस्तिती है और राजधानी में तो डेंगू ने अपना सामराज्य फैला दिया है और इस विशे को हमने सदन के अंदर भी उठाने का काम किया है लेकिन सरकार द्वारा जिस तरीके से डेंगू की रोग थाम के लिए कारी करना चाहिए था उसमें पूरी तरीकी से विक्बल हुई है छिड़काओ जो है हर ग्राम पंचैसे लेकर हर वार्ड और हर घर तक करने का निणे के आगया दूसा ये के आगया है कि लगबक तीन हजार बेड जो है डेंगो के लिए अलग से अरक्षित कर दिये गए चिंता की बाद तो ये है कि कोरोना की तरह ही डेंगो के भी अलग-अलग स्ट्रेन है राजधानी दहरादून में नब्बे फेसिदी केसों में डेंगो का सबसे अधिक घातक स्ट्रेन दीटू पाया जा रहा है इस घातक स्ट्रेन से पेड़ित मरीज को शुरू के चार दिन तेज बुखार आता है प्लेट लेट सेजी से गिरने लगती है सिरदर्द, उल्टी, बदन दर्द की शिकायत होती है और फिर ब्लीडिंग का खतरा बढ़ जाता है कोविट के बाद देंगू कितना बड़ा खतरा बन गया है इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि खुद मोखे मंतरी पुषकर सिंग धामी को हालाद पर नियंतरन के लिए कमिशनर गड़वाल को मोर्चे पर तैनात करना पड़ा स्वास्त सची राजेश कुमार को देहरादून और हरित्वार में अस्पतालों में जाकर विवस्थाओं का जायजा लेरा पड़ा हाली में संपन हुए विधान सभा सेशन में भी देंगो का मामला च्छाया रहा दरदून से विशाल गर के साथ सुनी लव प्रभात की रिपॉर्ट और मैं नेता प्रिटिपक्षिया श्पाल आरे ने सरकार पर जनता के सवालों के अंदेखी करने का रूप लगा है विधान सभा भवर में आयूजी त्रेस कॉंफरिंस में आरे ने इसी हफ्ते संपन हुए विधान सभा सेशन को लेकर बात रखी आरे ने कहा कि नियमानुसार साल में तीन सेशन बुला कर सरकार को साथ दिन का सेशन चलाना चाहिए विधान सरकार इसके आसपास भी सेशन नहीं चला पा रही हालात ये हो गए है कि पिछले साल आठ दिन और इस साल के वर्थ साथ दिन ही सेशन चला सरकार सदन में जनता के सवालों का सामना करने से घबरा रही है सदन के कारवाई पिछले वर्स आठ दिन हुई और इस वर्स साथ दिन हुई है जिससे जाहिर होता है कि सरकार की नियत मंसा सदन को चलाने की नहीं है हमने कारे मंतरा समिती में भी पुर्जो तरीके से इस बात को कहा सदन की पुर्णा जिससे जाए पुर्णा जे बात की नहीं है